आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कि अगर कोई भी महिला या लड़कियां गलती से प्रेग्नेंट हो जाए या अभी उनको बच्चा नहीं चाहिए और प्रेगनेंसी टेस्ट इनका पॉजिटिव आ गया तो ऐसी कंडीशन में क्या करना चाहिए, इसी के बारे में वीडियो में डिटेल में जानेंगे। तो वीडियो को पूरा देखें और अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को अपने फ्रेंड सर्कल में ज़रूर शेयर करें ताकि दूसरे लोगों को भी कभी ऐसी प्रॉब्लम हो तो वो सतर्क हो जाए और उनको एक ये पता चले कि मुझे क्या करना चाहिए। ऐसी कंडीशन में घबराना नहीं चाहिए। जब भी महिला को अनवांटेड प्रेगनेंसी हो जाती है तो सबसे पहले हमें क्या लक्षण दिखता है कि आपका पीरियड मिस हो गया। मान लो कि आपका पीरियड अभी तीस अक्टूबर को आना था और पीरियड मिस होके आपका पाँच नवंबर आ गया, अभी तक पीरियड नहीं आया, तो आपको ये सोचना चाहिए कि क्या मैं इस महीने इंटीमेट हुई थी। अगर आप इंटीमेट हुए हैं तो सबसे पहले कि पेशाब की जांच करना है। घर पे ही अपना एक प्रेगा न्यूज़ का टेस्ट कार्ड लेके आ जाए और उसमें सुबह का पेशाब डाल के थोड़ी देर उसको रखे, पाँच मिनट में वो रिजल्ट बता देगा। अगर आप प्रेग्नेंट है तो उसमें दो लाइनें बन जाएगी, अगर आप प्रेग्नेंट नहीं है तो उसमें सिर्फ एक ही लाइन बनेगी। और अगर उसमें ना तो एक लाइन ना दो लाइन, बीच का रिजल्ट आ गया, यानी कि एक लाइन तो डार्क दूसरी लाइट आ गई, तो इसका क्या मतलब है? तो इसका मतलब भी आपको प्रेगनेंसी है पर वो कम दिनों की है, अर्ली प्रेगनेंसी है। अगर ये टेस्ट आप पाँच दिन या सात दिन के बाद करते हैं तो आपकी दोनों लाइनें बिल्कुल डार्क हो जाएगी। तो आपने टेस्ट कर लिया, टेस्ट करने के बाद में आपको अपने एक डॉक्टर का चुनाव करना चाहिए ताकि वो आपको सही गाइड कर सके आगे कि आपको क्या करना है। अगर आप डॉक्टर के पास नहीं जा सकते तो मेरी भी ऑनलाइन कंसल्टेशन अवेलेबल है, अपॉइंटमेंट बुक करके आप बात कर सकते हैं। अब हम बात करें कि प्रेगनेंसी टेस्ट आपने कर लिया, उसकी दोनों लाइनें डार्क हो गई, तो ऐसी कंडीशन में आपको आ, कौन सी दवाई लेकर के इस केस को आप क्लियर कर सकते हैं। तो ऐसी कंडीशन में आप अनवांटेड या मिफेजेस्ट किट खरीद ले और वो आप लोगों को अपने हिसाब से खरीदनी पड़ेगी। अनवांटेड या मिफेजेस्ट किट में पांच टेबलेट होती है, एक बड़ी होती है, चार छोटी होती है। बड़ी वाली टेबलेट का नाम होता है मिफेप्रिस्टोन और छोटी वाली टेबलेट का नाम होता है मिसोप्रोस्टोल। अगर आप पहली बार ही प्रेग्नेंट हुई है तो आपको सबसे पहले ये जोड़ना है कि आपकी प्रेगनेंसी कितने दिन की है। तो आप कभी भी ये मत जोड़ो कि हमारा रिलेशन कब बना, आपको ये काउंट करना है कि मेरा पीरियड आखिरी बार कब आया था या इस महीने मेरी कौन सी तारीख थी जो मिस हो गई। तो जो भी डेट आपकी मिस हुई है उस डेट को एक महीना कंप्लीट हो गया, उसके बाद भी सात से आठ दिन आपको इंतजार करना चाहिए। जैसे कि एग्जाम्पल के तौर पे हम देखें कि मान लो आपका पीरियड तीस सितंबर को आया था, अभी 30 अक्टूबर को पीरियड आना था पर वो नहीं आया, मिस हो गया। आपने 5-6 नवंबर तक वेट किया, पीरियड नहीं आया, टेस्ट करके देखा तो पॉजिटिव आ रहा। तो अगर आप 6 नवंबर को प्रेगनेंसी टेस्ट करते हैं, उसमें दोनों लाइनें डार्क आती है, तब भी आपको 6 नवंबर को दवाई नहीं लेना है, आपको लेना है 9 नवंबर से, यानी कि पीरियड मिस होने के 10 दिन के बाद में। तो उसको हम टोटल कहेंगे कि आपकी प्रेगनेंसी 40 दिन की है। 10 दिन आपको क्यों इंतजार करना है कि मान लो अगर आपने दवाई जल्दी खा ली तो वो टेबलेट काम नहीं करती है, आपके पीरियड्स नहीं आते। टेबलेट खाने के बाद में कुछ कंडीशन आ सकती है, जैसे कि पेट में दर्द हो सकता है, जी मचल सकता है, उल्टी जैसा मन हो सकता है, वाइट डिस्चार्ज आ सकता है, कमर में दर्द हो सकता है, पर पीरियड्स नहीं आते। उसका मेन रीज़न यही होता है कि या तो टेबलेट आपने बहुत जल्दी अर्ली स्टेज पे दवाई खा ली, या फिर आपने जो दवाई खाई उसने काम नहीं किया, वो खराब दवाई थी, इसके कारण भी पीरियड नहीं आते हैं। या फिर हो सकता है कि जो तरीका आपने यूज़ किया दवाई खाने का वो गलत हो, उसके कारण भी कई बार बराबर डोज नहीं मिल पाता है, जिसके कारण भी पीरियड्स नहीं आते हैं। तो अब हम बात करते हैं कि अनवांटेड या मिफेजेस्ट किट को आपको कैसे यूज़ करना है। जब भी आप एक बार ही इसको यूज़ करें तो अपने डॉक्टर से सलाह लें, उसके बाद में ही यूज़ करना है, क्योंकि ये वीडियो सिर्फ आपके नॉलेज के लिए बनाया गया है ताकि आपके साथ में कभी भी प्रॉब्लम हो तो आप सतर्क हो जाए और बहुत ज़्यादा टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। तो हम बात करें कि इस किट को कैसे यूज़ करते हैं। अगर आप पहली बार प्रेग्नेंट हुई है तो इस टेबलेट 5 टेबलेट्स आएगी इस किट के अंदर। एक बड़ी टेबलेट रहती है, 4 छोटी टेबलेट रहती है। तो आपको इसे लेना है, जैसे कि आपको 9 नवंबर से अगर आप दवाई चालू कर रहे हैं तो 9 नवंबर को सुबह 10 बजे बड़ी वाली टेबलेट, यानी कि जो सबसे पहली टेबलेट रहती है सिंगल मिफेप्रिस्टोन की, वो लेना है नाश्ते के बाद में। फिर मिसोप्रोस्टल के 4 टेबलेट और बचेगी, तो आपको 10 तारीख को यानी कि 10 नवंबर को 2 छोटी वाली टेबलेट लेना है सेम टाइम पे, यानी कि 10 बजे नाश्ते के बाद में। और 11 तारीख को भी 2 छोटी वाली मिसोप्रोस्टल लेना है नाश्ते के बाद में। अब हम बात करें कि मान लो आपका पीरियड कब आएगा, तो कई महिलाओं का पीरियड पहली टेबलेट खाने से भी आ जाता है। अगर आपका पहली टेबलेट खाने के बाद भी पीरियड आ गया तो आपके जो आगे के 4 टेबलेट बच रही है, यानी कि कल और परसों की, तो वो भी खाना ही है, उनको छोड़ना नहीं है। मान लो आपने 3 टेबलेट खा ली, 3 टेबलेट खाने के तुरंत बाद आपका पीरियड आ गया, तब भी 2 टेबलेट और बचेगी, तो वो भी खाना है उनको, आपको फेंकना नहीं है। अगर आप छोड़ देते हो किसी भी कारण से तो आपका एबॉर्शन इनकम्प्लीट रहने के चांसेस बढ़ जाएंगे या फिर आ, थोड़ा बहुत टुकड़ा छूट जाएगा। तो इसलिए ऐसी गलती बिल्कुल भी ना करें कि मेरा पीरियड चालू हो गया और अभी मैं आगे की जो टेबलेट बच रही वो मैं फेंक देती हूँ, तो ऐसी गलती बिल्कुल भी नहीं करें। आपको 5 टेबलेट मिलती है, पांचों टेबलेट आपको कंप्लीट करना चाहिए। अब हम बात करते हैं, बहुत सारे लोगों का सवाल आता है कि मैडम हमने टेबलेट तो खा ली, पर टेबलेट खाने के बाद में पंद्रह बीस मिनट में आधे घंटे में उल्टी हो गई तो इसी कंडीशन में हमको दवाई रिपीट करनी चाहिए कि नहीं? तो इसी कंडीशन में अधिकतर केस में हम दवाई रिपीट करवाते हैं मिसोप्रोस्टल की चार टेबलेट, यानी कि अगर आपको पहली टेबलेट उल्टी में निकल गई है तो आपको फिर से नया पैकेट खरीदना पड़ेगा, फिर उसकी पहली टेबलेट खानी पड़ेगी। और अगर आपकी चार छोटी टेबलेट में से कोई भी टेबलेट उल्टे के साथ निकल गई तो ये चार छोटी टेबलेट अलग से भी मिलती है मिसोप्रोस्टल के नाम से, तो इसको अलग से लेकर के उसके अगले दिन, मतलब सेम डे, जैसे आज उल्टी हो गई तो आज ही नहीं खाना, अगले दिन आपको डोज खाना ही है, उसके अगले दिन दो टेबलेट और रिपीट कर देना, जितनी उल्टी में निकली उतनी टेबलेट आपको अगले दिन खा लेना। तो इससे क्या बेनिफिट रहेगा कि आपका केस बिगड़ने के चांस नहीं रहेंगे। अब हम बात करें कि इन दवाइयों के लेने के बाद में आपको क्या साइड इफेक्ट दिखेंगे। तो इन दवाइयों को लेने के बाद में थोड़ी उल्टी, जी मचलना, चक्कर आना, पेट दर्द, कमर दर्द, पीरियड आना चालू, कभी-कभी बुखार भी आ सकता है और थोड़ी कमजोरी लग सकती है। तो ऐसी कंडीशन में इन सब बीमारियों से बचने के लिए आप डॉक्टर से सलाह लें तो डॉक्टर आपको सारी दवाइयाँ प्रिस्क्राइब कर देंगे। जैसे जैसे आपको ज़रूरत लगती है वैसे आप इन दवाइयों को ले सकते हैं। और ये किट खाने के दौरान आपको ताकत वाली चीज़ें खाना चाहिए, बहुत ज़्यादा टेंशन नहीं रखना चाहिए और आराम करना चाहिए। दो तीन दिन अगर आप स्कूल, कॉलेज या ऑफिस जाते हैं तो छुट्टी ले लेना चाहिए, ताकि आप थोड़ा रेस्ट करोगे तो बहुत ज़्यादा कमजोरी नहीं लगेगी। आशा करती हूँ इस वीडियो के माध्यम से अनवांटेड प्रेगनेंसी के बारे में मैं संपूर्ण जानकारी दे पाई हूँ। धन्यवाद।